BJP की ओर से प्रतिक्रिया आई। केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रल्हाद जोशी ने कांग्रेस कार्य समिति के इस प्रस्ताव को लेकर पलटवार किया। उन्होंने लिखा एक्स पर कि कांग्रेस ने फिर वही किया है। ये उनके एक्स पोस्ट में लिखा गया कि कांग्रेस ने फिर वही किया है, जहां एक और निर्दोष नागरिक गोलियों से छलनी होकर अपनी जान गंवा रहे हैं, वहीं कांग्रेस आतंकवादी संगठनों और आतंकवाद का समर्थन कर रही है। इस रुख के साथ ही इंडी गठबंधन की इस प्रमुख पार्टी की देश के सामने कलई खुल गई है। यह पार्टी देश और नागरिकों की रक्षा कैसे करेगी जब वह खुद खुलकर हिंसा के साथ खड़ी है। और वहीं BJP के विदेश मामलों के प्रकोष्ठ के प्रमुख विजय चौथाईवाला ने कांग्रेस के इस रुख की निंदा की है। उन्होंने एनडीटीवी से कहा कि कांग्रेस ने ऐसा वोट बैंक की राजनीति के लिए किया है, ये उनका कहना है। वो आगे कहते हैं कि कांग्रेस को स्पष्ट शब्दों में आतंकवादी हमले की निंदा करनी चाहिए थी। पीएम मोदी ने दो टूक आतंकवाद की कड़ी निंदा की और Israel को पूरा समर्थन दिया है। फिलिस्तीन को लेकर BJP का रुख हमेशा से स्पष्ट रहा है। फरवरी 2018 में पीएम मोदी ने फिलिस्तीन के रामल्ला का दौरा भी किया था। फिलिस्तीन जाने वाले वे भारत के पहले प्रधानमंत्री बने थे। और आपको ये बता दें कि वो Israel होकर फिलिस्तीन नहीं गए थे, बल्कि जॉर्डन से हेलीकॉप्टर लेकर के गए थे। पीएम मोदी ऐसे अकेले नेता हैं जो अलग से केवल फिलिस्तीन गए, क्योंकि अमूमन बाकी जो नेता जाते हैं, वैश्विक नेता जाते हैं, वो Israel और फिलिस्तीन दोनों का दौरा एक साथ करते हैं, यानी दोनों को एक साथ देखते हैं। लेकिन पीएम मोदी अकेले फिलिस्तीन गए थे और ये अपने आप में इसकी गंभीरता को दिखाता है।